साहस, सरोकार।
नमस्कार, मैं हूँ मयूरी श्रीवास्तव, आप देख रहे हैं Prime TV. स्वागत है आपका खास कार्यक्रम में। Makar Sankranti का पावन पर्व बड़े ही धूमधाम से मनाया जा रहा है। यह पर्व हिंदू धर्म के लोगों के लिए विशेष महत्व रखता है। इस दिन सूर्य अपने पुत्र शनिदेव के घर जाते हैं, यानी सूर्य शनि का राशि मकर में प्रवेश करते हैं। इस दिन का बहुत महत्व है क्योंकि इस दिन स्वर्ग के दरवाजे खुलते हैं। Makar Sankranti पर स्नान दान करना बहुत ही शुभ रहता है। तो आइए जानते हैं Makar Sankranti का शुभ मुहूर्त और महत्व पंडित रामजी मिश्र से।
ओम आदिदेव नमस्तुभ्यं प्रसीद मम भास्कर, दिवाकर नमस्तुभ्यं प्रभाकर नमोस्तुते। सप्ताश्वरारूढ़ं प्रचन्नं प्रश्रपात्मजं श्वेत पद्महरं देवं तं सूर्यं प्रणमाम्यहम्। मैं आचार्य रामजी मिश्र आप सभी देशवासियों को इस पावन पर्व की, Makar Sankranti की बहुत बहुत बधाई और बहुत बहुत पर्व की शुभकामनाएं। Makar Sankranti क्यों मनाई जाती है और उसका महत्व क्या है, बहुत अच्छा प्रश्न है। Makar Sankranti से ही हमारे हिंदू सनातन धर्म में त्योहार प्रारंभ होते हैं। खरमास के बाद एक महीने जब सूर्य धनु राशि में जाते हैं तो एक खरमास होता है और खरमास के उतरते ही सूर्य मकर पे प्रवेश करते हैं। और ये सूर्य जब मकर राशि पर प्रवेश करते हैं तो एक बहुत बड़ी ग्रहों में हलचल होती है, एक ब्रह्मांड में बहुत बड़ी हलचल होती है, जिस हलचल का प्रभाव हर एक मानव इस धरती पर सभी मानव जाति पर पड़ता है, यहाँ तक जीव जंतुओं पर भी उसका प्रभाव पड़ता है। हालांकि भगवान भास्कर अपने पुत्र की ही राशि मकर राशि में प्रवेश करते हैं तो एक बहुत बड़ा शुभ योग भी होता है, क्योंकि सूर्य अपने पुत्र की राशि में आते हैं। लेकिन सूर्य और शनि इनका आपस में बहुत अच्छा तालमेल नहीं खाता है, क्योंकि छाया उनकी जो दूसरी पत्नी थी उनसे शनि देवता उत्पन्न है, इसलिए इनकी बहुत ज़्यादा आपसी मित्रता ग्रहों में नहीं है।
इसलिए जब भी सूर्य मकर राशि में प्रवेश करते हैं तो एक बड़ी हलचल होती है और उस हलचल के प्रभाव से बचने के लिए देवताओं में भी, ग्रहों में भी और मनुष्यों में भी कुछ न कुछ पूजा पाठ करने का या कुछ न कुछ करके ही हम उन ग्रहों से बच सकते हैं। तो वो खिचड़ी का पर्व, क्योंकि दाल और चावल कारक जो है सूर्य और शनि, इनको जब मिला करके हम लोग ग्रहण करते हैं या आपस में मिलाते हैं और उनको दान करते हैं, पूजा पाठ करते हैं, तो हम सभी लोग इन दोषों से जो ग्रहों में उत्पन्न वाले होने वाले दोष हैं या सूर्य का मकर राशि पे आना है, क्योंकि सूर्य एक बहुत बड़ा ग्रह है जो आत्मबल का कारक है, जो नेत्रों का कारक है, जो हमारे शरीर में हड्डियों का कारक है और जो पूरे राजनीतिक ग्रह है, राजनीति से संबंधित ग्रह है, जिसका प्रभाव, जिसके प्रभाव से पूरी दुनिया, पूरा संसार उनके प्रभाव से प्रभावित है। इसलिए जब भी सूर्य की ये संक्रांति होती है तो एक ग्रहों में हलचल होती है और उस हलचल से बचने के लिए हम ये खिचड़ी का पर्व मनाते हैं। कहीं-कहीं लोहड़ी, आग जला करके लोहड़ी का पर्व होता है और कहीं-कहीं खिचड़ी। तो खिचड़ी का दान करना, खिचड़ी को ग्रहण करना और खिचड़ी को अपने मान्यों को खिलाना, इस सभी प्रकार से शुभ माना गया है। और अधिकतर आपने देखा होगा कि ये पर्व एक ऐसा पर्व है जो चौदह तारीख को ही पड़ता है। चौदह तारीख को चूंकि कभी-कभी बढ़ घट जाने से तिथि ये पंद्रह को पड़ता है। अभी पंद्रह को है, अभी एक दो साल बाद ये फिर अपने चौदह में ही आ जाएगा, क्योंकि इस वर्ष दो हज़ार तेईस में दो श्रावण मास पड़ेंगे, इसलिए इसका जो पंद्रह तारीख में, अभी आने वाले समय में यही पर्व फिर चौदह तारीख में या पंद्रह में ये पड़ेगा। तो इस वर्ष सभी को जानना चाहिए कि खिचड़ी का दान पुण्य किस दिन किस समय किया जाना चाहिए। तो सोलह घड़ी पहले और सोलह घड़ी बाद इसका पुण्य काल माना जाता है, जब सूर्य धनु राशि से अपनी मकर राशि में प्रवेश करता है। तो ये प्रवेश का जो समय है वो रात्रि में दो बजकर के कुछ मिनट पर है, तो जिसका पुण्यकाल हम लोग दूसरे दिन प्रातःकाल मनाएंगे। तो ये दूसरे दिन रविवार है पंद्रह तारीख, तो सभी को पंद्रह तारीख को किसी नदी अथवा तालाब, कुएं या घर के ही जल से स्नान करके उसमें गंगा जल थोड़ा सा मिला लें या तिल भी मिला सकते हैं, और ये मिला करके स्नान करें। और स्नान करने के उपरांत पहले थोड़ा भगवान को भोग लगावें और उसके बाद अपने मान्यों को खिलावें, या ब्राह्मण अगर आसपास में आचार्य ब्राह्मणगण हो तो उनको खिला सकते हैं, या मंदिर में गोरखपुर में गोरखनाथ मंदिर में भी देखिए बहुत बड़ा पर्व इसका मनाया जाता है। नेपाल के राजा आते हैं वहाँ खिचड़ी चढ़ाने के लिए, तो खिचड़ी मंदिर में भी चढ़ाने का विधान है और दान करने का विशेष, क्योंकि जब संक्रांति लगती है तो जो जनेऊ पहनते हैं उनको चाहिए कि अपना यज्ञोपवीत बदलें और पूजा करें, क्योंकि सूर्य पूजा का विशेष महत्व है। इससे पूजन पाठ करें और पूजन करने के उपरांत पहले दान करें फिर ग्रहण करें। और दान में एक विशेष चीज़ ये बताना चाहेंगे, क्योंकि रविवार को ये इसका पुण्य काल माना गया है, इसलिए सभी लोग दान में गुड़ को जरूर शामिल करें, या गुड़ कर सकते हैं या लड्डू आजकल जो गुड़ के बने हुए हैं ये लड्डू भी आप दान कर सकते हैं, इसका विशेष महत्व होगा। खिचड़ी तो दान करेंगे ही, साथ में गुड़ का या गुड़ से बनी हुई वस्तु का या कोई भी लाल वस्तु का दान आप रविवार को करेंगे, जिससे आप इस संक्रांति के काल से बचे रहेंगे और ये आपका पर्व बहुत अच्छी तरीके से आप इसको मना सकेंगे। और इसी के माध्यम से पंद्रह तारीख से ही सभी मांगलिक कार्य प्रारंभ हो जाएंगे। चारों तरफ बैंड बाजा, बारात और शादी ब्याह का भी माहौल शुरू हो जाएगा, क्योंकि खरमास भी इसी से उतर जाएगा। और ये उत्तरायण में सूर्य चले जाते हैं। सूर्य की संक्रांति के बाद से जब सूर्य मकर राशि पे आ जाते हैं तो मकर से लेकर के कर्क तक उत्तरायण होता है। उत्तरायण ये बड़ा दिन माना जाता है, देवताओं का ये दिन होता है। और मकर कर्क से लेकर के मकर राशि तक सूर्य दक्षिणायन में रहते हैं। दक्षिणायन ये देवताओं की रात होती है, इसीलिए दक्षिणायन में बहुत शुभ कार्य अच्छे नहीं माने जाते हैं जितना उत्तरायण में। तो इसे उत्तरायण में शुभ कार्य संपन्न होते हैं। नीलांजन समाभासम रविपुत्रम यमाग्रजम छाया मार्तंड संभूतम तम नमामि शनैश्चरम। बहुत ही अच्छा समय है कि यहाँ पर सूर्य अपने मकर राशि में प्रवेश कर रहे हैं और शनि अपने मूल त्रिकोण राशि में प्रवेश कर रहे हैं, कुंभ राशि में। और ये दोनों परिवर्तन ही मानव जीवन में बहुत ही बड़ा बदलाव ला सकते हैं, बहुत ही शुभ होने वाला है। और ग्रहों में राजनीति में भी बहुत उथल पथल उथल पुथल होने की संभावनाएं हैं, क्योंकि ये जो परिवर्तन हो रहे हैं ये सभी बहुत बड़े ग्रहों से हो रहे हैं। बत्तीस वर्षों के बाद भगवान शनि देवता अपने मकर राशि छोड़ करके कुंभ अपनी मूल त्रिकोण राशि में आगमन करेंगे और ये आगमन हर एक राशियों के लिए बहुत ही बड़े बदलाव लाएंगे, क्योंकि शनि का ही एक ऐसा परिवर्तन होता है जो मनुष्य के जीवन में कई बड़े बदलाव लाता है और कई राशियों को प्रभावित करता है। दो राशियों पर तो शनि की ढैया प्रारंभ हो जाती है और दो राशियों पर साढ़े साती और कुछ राशियों पर उनकी दृष्टियां, इसलिए लगभग ज्योतिष में ये बहुत बड़ा परिवर्तन माना जाता है शनि का परिवर्तन। अभी शनि ढाई साल पहले मकर राशि पे थे, तो ढाई साल पहले जब अपनी राशि परिवर्तन किए, मकर पे आए, तो देखा आपने कई प्रकार की बीमारियां, पूरा भारत क्या पूरा विश्व हिल गया। लेकिन ये शनि का परिवर्तन कुछ अच्छा माना जाता है क्योंकि ये शनि की मूल त्रिकोण राशि है। कई बड़े ज्योतिषियों ने लोगों को बहुत इस राशि पर डरवाया भी है और वाकई में कुछ ऐसे होने की संभावना, क्योंकि शनि परिवर्तन के आसपास कुछ, जैसा कि जनवरी के फर्स्ट वीक में, जनवरी के पहले इसी पे कहा था कि कुछ जो है दैवी आपदा या प्राकृतिक घटनाएं होने की संभावना है, हमें बोला था 2022 में ही लास्ट में, और जिसका प्रभाव ये रहा कि आपने देखा कि उत्तराखंड में भी बादल फटने या धरती फटने जैसी घटनाएं सामने आई हैं। तो ये सभी कहीं ना कहीं इन ग्रहों के प्रभाव से ही ऐसी स्थितियां देखने को मिल रही हैं। या चीन में कोरोना का फिर से पुनः बहुत ज़्यादा स्थितियां ऐसी होनी, ये सभी इन ग्रहों के प्रभाव से ही हो रहा है। इसलिए हमको इन सभी प्रकार से बचना चाहिए। सभी बचने का मतलब यह है कि हम सभी लोगों को चाहिए कि पूजा पाठ और न्याय संबंधी कार्यों पर विशेष ध्यान दें, जो न्यायिक हों, क्योंकि शनि का परिवर्तन, शनि न्याय के देवता हैं और दंड के देवता हैं। कितना भी कोई ज्योतिषी कहे कि शनि का ये परिवर्तन सभी राशियों के लिए बहुत अच्छा फल देने वाला है, तो ऐसा नहीं कहा जा सकता है, क्योंकि एक शनि का ही ऐसा परिवर्तन होता है जो मनुष्य के जीवन में कुछ बदलाव जैसे परिवर्तन लाता है, स्थान परिवर्तन, नौकरी में परिवर्तन और घर के परिवर्तन, कई प्रकार के परिवर्तन ये शनि लेकर के आते हैं।
तो इसलिए हमको इस शनि के प्रभावों से बचने के लिए क्या करना चाहिए इस वर्ष, क्योंकि वर्ष के 2023, 23 और 2 25, 25 अंक के अगर अंक ज्योतिष के स्वामी देखे जाएं तो मूलांक सात होता है और सात अंक केतु का अंक माना गया है। केतु के अंक से, केतु से इस वर्ष सभी लोग प्रभावित रहेंगे। और केतु का ऐसा ग्रह है, केतु छाया ग्रह है, मंगल की तरह ही इसका प्रभाव भी रहता है, जिसमें कुछ बीमारियां फैलने की संभावना ज्यादा रहती है, क्योंकि केतु कटे पिटे, चोट फेट लगने का, घाव होने का कारक केतु ग्रह को ही माना गया है। केतुम कुलस्योन्नतिम, कुल की भी उन्नति केतु ही करते हैं। इससे अच्छे ग्रहों में भी केतु की कई ज्योतिषाचार्यों ने इसको अच्छे ग्रहों के रूप में भी देखा गया है केतु को। और केतु के प्रभाव से बचने के लिए हम लोगों को चाहिए कि अपने घरों में ध्वजा, झंडा एक अवश्य लगावें। इस वर्ष अगर बहुत अच्छा हमको चाहिए कि बहुत अच्छा हमारा हो, हमारे परिवार का अच्छा हो, समाज का अच्छा हो, विश्व का अच्छा हो, तो हम लोगों को ध्वजा, ध्वजा क्योंकि हनुमान, केतु और मंगल ये दोनों एक ही प्रकार के ग्रह माने गए हैं। तो केतु का जो कारक है वो ध्वजा है। इससे अपने अपने घरों पे एक हरे बांस का डंडी में अच्छा सा ध्वजा मंगलवार को या शनिवार को अवश्य लगावें। चाहे सब तिरंगा कर सकते हैं, नहीं तो हनुमान जी, उस पर हनुमान जी का ध्वजा या माता जी का ध्वजा, किसी भी प्रकार से अपने घर के ऊपर एक ध्वजा अवश्य लगाए रहें। जब ध्वजा आपके घर पर लगे रहेगा तो किसी भी प्रकार का कोई भी आपदा विपदा समस्या आपके घर पर इतनी जल्दी नहीं आने पाएगी और हर एक क्षेत्र में कार्य में विजय की प्राप्ति होगी। भैया ने जैसा प्रश्न किया कि सूर्य का इस राशि पर आने से क्या प्रभाव रहेगा, सूर्य का पूजा किस प्रकार करेंगे, तो सूर्य का, चूंकि सूर्य अपनी मकर राशि पे आएंगे और सूर्य ग्रहाधिपति हैं, नौकरी के लिए हर क्षेत्र के लिए अच्छे शुभ माने गए हैं, इसे सूर्य की उपासना सभी लोग करें। सूर्य आत्मबल के कारक हैं, पिता के कारक हैं, नेत्र के कारक हैं, हड्डियों के कारक हैं और सबसे बड़ी तो बिना धूप के, बिना विटामिन डी भी सूर्य से हमको प्राप्त होती है। तो सूर्य की उपासना करने से हमें ये सभी चीज़ें प्राप्त होती हैं। और सभी राशि वाले इस वर्ष सूर्य की उपासना पहले दिन ही पंद्रह तारीख को संक्रांति चेंज होगी, उस दिन ओम घृण सूर्याय नमः ओम घृणि सूर्याय नमः, इस मंत्र का जप एक, एक माला 108 बार अवश्य करें। नहीं अगर माला पूरा कर सकते हैं तो 7 बार ओम घृणि सूर्याय नमः इस मंत्र का जप करें। और या भगवान सूर्य को जल तो सभी लोग देंगे ही, सूर्य को जल दें और एक माला ओम घृणि सूर्याय का करें, जिससे आपका ये दिन और ये वर्ष बहुत ही अच्छा हो और सभी लोग अच्छे से इस त्योहार को मनाएंगे, क्योंकि ये हमारा प्रथम त्योहार है। ये इस वर्ष का 2023 का ये प्रथम त्योहार पड़ेगा, जिसको हम लोग खिचड़ी से भी मानते हैं, खिचड़ी के नाम से जानते हैं। तो इसलिए इस त्योहार से ही आगे के सभी कार्यक्रम प्रारंभ हो जाते हैं, शादी ब्याह भी शुरू हो जाते हैं और दिन भी बड़ा होने लगता है। इसके बाद बसंत पंचमी आएंगे तो सभी त्योहार यहीं से प्रारंभ होते हैं। इसलिए हमको इस वर्ष ये पूजा पाठ भगवान का करना है। सभी राशियों, कुछ राशियां जैसे मेष है, तुला है, सिंह है और मकर है, इन राशियों को विशेष सावधानी रखनी है पहले एक दो महीनों में, फरवरी मार्च तक। इसके बाद ये राशियां भी बहुत अच्छी हो जाएंगी। अन्य राशियों पर अच्छा प्रभाव पड़ ही रहा है। इसलिए सभी लोग भगवान सूर्य की और शनि की उपासना करें और अच्छे कार्य करके, क्योंकि शनि दंडाधिकारी हैं, इसलिए हम लोग जो भी कार्य, अ, नहीं करना चाहिए, निगेटिव कार्य हैं या जो अन्याय संबंधी कार्य हैं वो हमको नहीं करना। न्याय संबंधी जो कार्य हो, भले धन कम आवे, धन कम प्राप्त हो, लेकिन किसी को सता करके या किसी का धन हड़प करके अगर हम लोग धन एकत्रित करते हैं तो वो दंड अवश्य शनि को ही उसका अधिकार प्राप्त है। इससे कोई भी ऐसा हम कार्य ना करें, भले इस वर्ष धन की प्राप्ति कम हो, अच्छे कार्य करेंगे तो हमको ये वर्ष अच्छा बीतेगा और हमको अच्छा फल भी प्राप्त होगा। इसी के साथ आप सभी को बहुत बहुत धन्यवाद। हर हर महादेव।
तो ये थे पंडित रामजी मिश्र, जिन्होंने Makar Sankranti को लेकर तमाम जानकारियां दी। आगे आपसे फिर होगी मुलाकात, तब तक के लिए बने रहिए Prime TV के साथ। नमस्कार।
कुछ भाव पुष्प।
आप देख रहे हैं Prime TV, सच साहस सरोकार।